बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले से, जहां पर डीजे पर डांस करना एक महिला को इस कदर भारी पड़ गया कि उसे उसकी कीमत अपनी जान देकर चुकानी पड़ी। मामला जिले के कंधरापुर थाना क्षेत्र के नामदारपुर गांव का है, जहां पर गांव में डीजे पर डांस कर रही पत्नी को देखकर आग बबूला हुए पति ने पत्नी को लाठी से पीट पीट कर मार डाला। यह हाल है उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले का। आप लाख दुहाई देते रहिए, आप चाहे जितने बड़े बड़े दावे कर लीजिए, लेकिन महिलाओं के मामले में आज भी पुरुष समाज कितना तंग दिल है, वो सारी चीज़ें खुद करता है, लेकिन अगर वही चीज़ एक महिला कर दे तो पुरुष समाज को इतना नागवार गुजरता है कि वो अपनी पत्नी को, एक व्यक्ति अपनी पत्नी को डीजे पर डांस करता हुआ नहीं देख सकता और उसे बुरी तरह से लाठी से पीट पीट कर मार डालता है। इसके बाद सूचना पर पुलिस पहुंचती है और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है। घटना के बाद से ही हत्यारा पति मौके से फरार हो गया। बता दें कि सुनीता, जिसकी उम्र 42 वर्ष, पत्नी मुन्ना राम, जो नामदारपुर गांव की रहने वाली है, ये क्षेत्र कंधरापुर थाने अंतर्गत आता है। बीती रात यहां पर करीब 10 बजे उसके घर के बगल में ही गोद भराई की रस्म चल रही थी। गोद भराई के कार्यक्रम में डीजे की धुन पर बहुत सारे लोग नाच गा रहे थे। सुनीता भी डीजे पर डांस करने लगी। बताया जा रहा है कि पत्नी को डांस करता हुआ देख पति मुन्ना इस कदर आग बबूला हुआ कि वह अपनी पत्नी को वहां से पकड़कर घर ले गया। घर में रखे लाठी से उसने पत्नी पर कई वार कर दिए। सिर में गंभीर चोट लगने के कारण उसकी पत्नी की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद से पति फरार है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और पुलिस ने दावा किया है कि जल्द ही हत्यारे पति को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया जाएगा।